आज हम बात करेंगे एक transformation plan की my transformation plan of 2018 इसका जिक्र मैंने पहले अपनी instagram post में भी किया है in this transformation plan what I want is I want you to transform your body with me और यह transformation plan बहुत ही unique transformation plan है अगर आप बाखी transformations देखते हैं तो उसमे आप देखते हैं कि लोग keto diet follow करते हैं boiled vegetables खाते हैं boiled chicken खाते हैं तो इस transformation plan में मैंने कोशिश किये कि मैं इस plan को बहुत close रखू एक इनसान के daily life से क्योंकि बहुत difficult होता है अगर आप married हैं आपके kids हैं even अगर आप single भी हैं तो आपके घर में इडाती है तो वो कोई ऐसा खाना नहीं बनाएगी अगर आप married हैं तो आप बच्चों के लिए ऐसा खाना नहीं बनाएगी तो बहुत difficult होता है दो separate kitchen set up करना और उनको follow करना एक ल normal diet के सबसे पहली जिसमें आपको जो ध्यान में रखनी है वो यह है कि आपको calorie deficit बनाना है calorie deficit से मेरा मतलब है आपको calories ज्यादा burn करनी है जितना आप consume कर रहे हो अगर आप 2500 calories कंजियूम कर रहे हो तो आपको 3000 बन करनी है अगर आप 2000 कंजियूम कर रहे हो तो 2500 बन करनी है अपने मार्केट में बहुत सारे fake product देखे होंगे जैसे की sauna belt और fat burners और नीव पानी में ऐसे डालोगे नीव पानी ऐसे पी होगे तो आपका fat burn होगा देखिए यह सब ना fake चीज है अगें आप calorie deficit भी एक limit से जाजा नहीं बना सकते हैं क्यूंकि आपकी body को basic calorie चाहिए like 1500 calories per day चाहिए उसको normal अपनी functioning के लिए सबसे पहले अगर आप इस transformation का part बनना चाहते हैं तो कुछ चीजें आज से ही start करनी शुरू कर दीजिए सबसे पहले तो आप हर एक chance ढूडिए जहां पर आप calories burn कर सकते हैं जैसे कि आप stairs यूज करिए office में घर में और अगर आपको कुछ भी सामान पास की shop से लेने जाना है तो walk करके जाए उसके लिए अपना वहिकल निकालने की जरूरत नहीं है जब भी time मिलता है आपको तो आप walk करिए जब भी time मिलता है सुबह, श लूज हो जाए या आप इतने time के लिए ऐसे दिखें, बहुत बार ऐसा होता है कि लोग पतले हो जाते हैं, मतलब they transform their body with any mode, मतलब बीच चाहे वो keto हो या कुछ भी हो, लेकिन कुछ time बाद again they come back अपनी previous state में, वो इसलिए होता है क्योंकि जो आप follow कर रहे हो, जो आपने follow कि अपने weight loss में, वो चीज कुछ ऐसी होनी चाहिए कि वो आप जिंदगी वर follow कर सको, तो मैं fitness में यही मानता हूँ कि, it should be a lifestyle, it should not be something कि आप एक महने, दो महने, चार महने कर रहे हो, तो इस transformation में, मैं rather than focusing on losing how many kilos, right, how many kilos you shed, I will focus more on your lifestyle, कि आप lifestyle में वो चीजे एड करें, जो आप प life time carry कर सके, जैसे की walk करना, stairs use करना, और भी बहुत सारी चीजे है, food items में बहुत सारी चीजे है, जो आप आज अगर start कर रहे हैं, तो आपको ऐसा ना लगे यार, कि इसे में 5 मैंने कली, 6 मैंने कली कर रहा हूँ, मतलब अगर आपको कोई बोले कि आपको जिंदगी भर भी कर अगर हूँ, तो सबसे पहले ये देखे, this is my current physique, right now I am weighing 60 kg, 60.2 kg, fat है मेरा 20.2%, visceral है मेरा 5, muscle है 35.8, body age है 28, resting metabolism 1470 and BMI है मेरा 21.5, जो मेरा target है, वो मेरा है सिर्फ fat, fat को मुझे 20.2 से, I want to bring it down to 15, और हो सकता है उसमां मेरा weight 58 हो 59 हो, मेरा weight में focus नहीं है और ऐसा ही आपका भी होना चाहिए, you should not focus on weight, क्योंकि weight में हमारा होता है fat, muscle और water, हो सकता है आपकी body water loose करी हो, हो सकता है आपका muscle looser हो, which is bad, तो आपका focus होना चाहिए fat में, अब बात करते हैं कि why do I want this transformation की, आप सोचे होंगे I have okay physique और I have decent physique, तो why do I want this transformation, तो सबसे पहला reason यह है कि जिस टाइब का मेरा body type है, जिस टाइब की मेरे genetics हैं और जिस टाइब का मेरा lifestyle है, इन दो चीजों को मैं change नहीं कर सकता, ना मैं अपना lifestyle change कर सकता हूं कि सुबह उटके, जो मेरा workout schedule है और जो clean eating वाला है, और ना ही मैं अपने genetics चेंज करता हू मेरे लिए बहुत difficult है weight put on करना, तो कभी मेरा weight जादा हुआ है, तो कभी मेरे पास यह chance आया ही नहीं कि मैं weight lose करूं, तो I want to see कि कि कितना challenging होता है weight loss करना, second reason is, मैं देखना चाहता हूं कि मेरा fat percentage अगर इतना lose होता है, कि अगर मैं 15% में जाता हूं, तो मेरा कैसी दिखती है body और जो 33 चीज़ है, सबसे important चीज़ है कि I want to understand my body, अगर मैं देखना चाहता हूं कि मेरी body fat loss में कैसे behave करती है, यह एक बहुत important चीज़ अगर आप समझ पाऊ तो, अगर आप से कोई भी इंसान यह बोलता है कि अगर आप यह diet follow करो, यह exercise follow करो, आपका weight इतना कम हो जाएगा, तो simply आपको बेफू बना रहा है, सबसे पहले आपको समझना होता है अपनी body को कि उसको क्या suit कर रहा है, उसको कौन सी exercise suit कर रही है, कौन सा उसको diet plan suit कर रहा है, तो उसमें थोबा टाइम लगता है, तो वही चीज़ आप इस वीडियो में सिखेंगे, हो सकता है कि जो मैंने अभी exercise diet plan बनाया है, उससे मुझे उतने अच्छे result ना मिले, फिर आप देखेंगे कि मैं उसे कैसे tweak करता हूँ, depending upon the matrix, अभी जो मैंने weight, fat, vice, low, सब दिखाया, अगर मैं उसे एक मैने बाद measure करता हूँ, तो मैं देखोंगा कि मेरा क्या चीज़ कम हो रहा है, अगर हो सकता ह और exercise को वैसे ही change करना होगा, तो ये एक main learning है, एक transformation की, अब बात करते हैं कि मैंने अपने lifestyle में क्या changes किये हैं, सबसे पहले तो मैं पहले 5 days a week workout करता था, now I will train 6 days a week, पहले मेरा rest period था 1.5 to 2 minutes, अब मेरा rest period होगा 45 to 60 seconds, पहले workout में मैं लेता था थोड़े carbs, थोड़ा protein, अभी मै प्री workout में बिल्कुल carbs नहीं लोगा, प्री workout में मैं सिर्फ ले रहा हूँ, whey protein और caffeine, I have stopped taking milk, क्योंकि milk में बहुत ज्यादा saturated fat होता है, जो तुम्हारी calories काफी बढ़ा देता है, तो मैंने milk लेना बंद किया है पहली बार life में, और अगर अगर मेरा full day of eating वाला वीडियो गरते हैं तो आप हफ्ते में 5 दें में work out कर रहा था, तो 5 दिन में अपनी diet हाई रह रहा था, calories रहा था, 2 देन में गार था, इसमें बिल्कुल उल्ता हो जाएगा, इसमें मैं 6 दिन कम खा रहा हूँ, या 5 दिन कम खाऊँंगा, और 2 दिन में ज्यादा खाऊंगा, एक पहाडी के लिए चाह चोड़ना, पहाडी के लिए एक उश्यर हमेशा इन्वैलिड होता है, वो होता है, चाह पीओगे क्या, क्योंकि उसका आंसर हमेशा हाँ होता है, तो चाह मुझे भी बहुत ज्यादा पसंद है, तो मैं कोशिश करता था उसे या तो विदाउट शुगा लेने की, या फिर मेरे घर में जैगरी है, तो मैं कभी-कभी जैगरी का इस्तिमाल कर लेता था, बट अभी मैं उसे कंप्लीटली ब्लॉक कर रहा हूँ, क्योंकि उसमें हम दूद भी डालते हैं, तो उसे कल्रीज कभी बढ़ जाती है, तो ये एक बहुत बड़ा डिसिजन है मेरे लिए, चाय छोड़ना सबसे जाता है, और जब भी मैं वीडियो बगर अखर कांटेंट तायार करता हूँ, तो I need a cup of tea, कि उससे मुझे सोचने में बड़ा अच्छा लगता है, कि उससे सोचते हुए चाय की, चुस्कियां लेते हुए कंटेंट तायार करना, तो वो आपको पता है, अगर आपने मेरे पुराने वीडियो देखे होंगे, तो उसमें क्या है, अगर आप बड़ी मसल ट्रेन करते हैं, तो आप ज़्यादा कैलरी बन करते हैं, और ज़्यादा कैलरी बन करते हैं, तो आप अपना कैलरी डेफिसिट बढ़ा लेते हैं, मंडे और को मैं running कर रहा हूं और Sunday को complete this circuit training कर रहा हूं इस exercise plan को आप download कर सकते हैं, the download link will be in the description box, अब बात करते हैं diet की जो बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, अगर आप fat loss कर रहे हैं तो diet is the key, तो सबसे पहले ही चीज जो आपको ध्यान में रखनी है कि don't do overeating, बहुत सारे लोगों की आदद होती है, एक दम पेट भर की खाना मतलब एक निवाले की जगे नहीं बचनी ची अंदर, तो यह चीज आपको ध्यान में रखनी है, थोड़ा सा कम खाईए, जितनी आपको को अगर में 200 ग्राम चिकन ले रहा था, आपने देखा होगा मेरा फुल डे ओफीटिंग वाले वीडियो में दो रोटी खा रहा था, अभी मैंने वो एक रोटी कर दी है, और मैंने अपना सैलेट थोड़ा ज्यादा बढ़ा लिया है, दूसरा जो सबसे मेन रोल इसमें प् मेरे से, जैसे एक common example ले ले लेते हैं, लंच में बहुत लोग राइस खाते हैं, तो आप राइस जितना खाते हैं, उससे थोड़ा सा तीन या चार चमच कम कर लीजे, उससे ऐसा भी नहीं होगा कि आपको बहुत ज़्यादा भूख लगेगी, बट आपकी calories काफी, calories deficit में भ काफी बढ़ जाएगा और आपका fat loss अच्छे rate से होने लगेगा, तीसरी चीज़ जो आपको ध्यान में रखनी है, वो यह है कि आप workout से पहले, pre-workout में काफ्स ना लें, टेक whey protein और BCAA to prevent muscle catabolism, और caffeine लीजिए जो आपको energy देगा workout करने के लिए, बट डोंट टेक carbs क्योंकि अगर आप carbs लेंगे तो आप exercise में वही carbs burn करेंगे, और जो आपका fat है वही पढ़ा रहेगा, वह fat burn नहीं होगा, so guys, मेरा motto यही है, इस transformation plan का की, I want it to do with you, I want to do it for you, हो सकता है, अभी एक वीडियो में, 5-10 मिनिट की वीडियो में, सारी चीजें cover ना हो, तो मैं plan कर रहा हूँ कि, will, अगर आप मेरे साथ, अगर आप मेरा साथ दें, तो weekly एक live session रखने का जहां पे, जो भी लोगों को basic doubts हैं, questions हैं, जो भी उन्हें problems आरी हैं, exercise में, diet में, जो भी उन्हें feel हो रहा है, तो वो मेरे से share कर सकें, और मैं उन्हें feedback दे सकूं, उनकी help कर सकूं, so this is my plan, so please join me, और इस वीडियो को आप अपने दोस्तों को भी share करिये, ताकि वो भी इस चीज से जुड सकें, और उनकी भी physique अच्छी हो सके, इस transformation plan में, अगर मैं cheat भी कर रहा हूंगा, तो मैं आप से share करूंगा, वो मैंने कैसे intelligently cheat किया, मैंने कहां पे, कितने दिन कैसे cheat किया, तो वो सारी post में अपने Instagram में डालूंगा, अगर आपने मुझे फॉलो नहीं किया Instagram में, you can follow me there, the link is in the description box, okay guys, let's do it, 2018 में अपनी फिजीक पूरी change करके दिखाते हैं, और मैं आपके साथ हूं, मैं आपकी help करूंगा पूरी जहां तक हो सके, और this is our last important thing, this is all free of cost, क See you soon, bye bye